नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग सभी ठीक होंगे। दोस्तों, आज की रेसिपी में हम छोले भटूरे रेसिपी बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने दो टमाटर ले लिए हैं। टमाटर को हम छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। एक बड़ी कटोरी छोले हमने रात में भिगो कर रख दिए थे और हमने कुकर में बॉईल करने के लिए रख दिए हैं। टमाटर काटने के बाद हमने यहाँ पे अदरक ज़्यादा लिया है। अदरक को हम छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। हरी मिर्च को काट लेंगे। यहाँ पे हमने गैस को चालू कर लिया है। अब हम कढ़ाई रख देते हैं। कढ़ाई में सबसे पहले हम एक छोटा कचली सरसों का तेल डालेंगे। आप रिफाइंड तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तेल गर्म हो जाने के बाद आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। अगर आप प्याज खाते हैं तो एक प्याज को काट के डाल दें। उसके बाद कटा हुआ अदरक, हरी मिर्च डाल देंगे और एक से दो मिनट के लिए हमें फ्राई करना है और एक चुटकी हींग डाल देंगे। हींग से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। उसके बाद हम कटे हुए टमाटर डाल देंगे। टमाटर को हमें तीन से चार मिनट के लिए फ्राई करना है। तो चार मिनट हो गए हैं। अब हम टमाटर को हल्का सा ठंडा होने देंगे। यहाँ पे हमने एक मिक्सर जार ले लिया है। मिक्सर जार में हम फ्राई किए हुए टमाटर डाल देंगे और ढक्कन बंद करके हमें बारीक पीस लेना है। देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे टमाटर का पेस्ट बना लिया है इस तरीके से। तो कुकर में सात से आठ सीटी हमने लगा ली है। उसी कढ़ाई में हम एक से डेढ़ कड़छली सरसों का तेल डालेंगे। तेल गर्म हो गया है। एक दालचीनी का टुकड़ा, एक तेज पत्ता, एक छोटी इलायची डाल देंगे और एक मिनट के लिए भुनने देंगे। उसके बाद टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। टमाटर के पेस्ट को हमें एक से दो मिनट के लिए चलाते रहना है, नहीं तो नीचे चिपक जाएगा। अब हम मिक्सर जार में थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि धुल जाए जो हमारा टमाटर का मसाला लगा हुआ है। टमाटर के पेस्ट को हमें दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करना है। तो यहाँ पे हम दो चम्मच दरदरा कुटा हुआ धनिया पाउडर डाल देंगे। आधा चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाल देंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। सभी मसालों को मिक्स करते हुए तीन से चार मिनट के लिए पकाना है, जब तक कि तेल अलग ना होने लगे। तो यहाँ पे तीन से चार मिनट हो गए हैं, आप देख सकते हैं मसाला परफेक्ट भुन गया है। अब हम उबले हुए छोले डाल देंगे और मिक्स करके देख लेंगे कि पानी कम तो नहीं है। तो यहाँ पे हम एक गिलास पानी डाल देते हैं और तेज़ आंच पर उबलने देंगे। तो यहाँ पे हमने गैस पे एक बर्तन रख दिया है और आधा गिलास पानी डाल दिया है और दो चम्मच हम चाय की पत्ती डाल देंगे। आप कोई भी चाय पत्ती ले सकते हैं। और दो से तीन मिनट के लिए बॉयल करेंगे। उसके बाद छलनी की सहायता से छोले की सब्जी में हम छान देंगे। इससे कलर बहुत ही अच्छा आ जाएगा। छोले बन के तैयार हो गए हैं। तो अब हम यहाँ पे एक चम्मच डालेंगे घर का बना हुआ गरम मसाला पाउडर और मिक्स कर देंगे। आप छोले मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं। अब हमने यहाँ पे गैस को बंद कर दिया है और कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया है। धनिया को हम एक मिनट के लिए मिक्स कर देंगे। तो देखिए दोस्तों, हमारे छोले की सब्जी बनके तैयार हो गई है। भटूरे बनाने के लिए यहाँ पे हमने मैदा को छान लिया है। अब हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे।
और यहाँ पे हमने एक छोटी कटोरी दही लिया है, दही को हम डाल देंगे। और अब हम रिफाइंड तेल डालेंगे। तेल आपको ज़रूर डालना है। दो चुटकी यहाँ पे हमने बेकिंग सोडा डाल दिया है। अब हम सभी चीज़ों को एक से दो मिनट के लिए मिक्स कर देंगे। अभी हमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और मिक्स करते हुए हल्का सा टाइट आटा लगा के हम तैयार कर लेंगे। हमें ज़्यादा नरम आटा नहीं लगाना है। आटा लगाते समय हमें दो गिलास पानी लग गया है। अब हम थोड़ा सा रिफाइंड तेल लगा देते हैं। रिफाइंड तेल लगाने के बाद हम इस तरीके से रख देंगे। थाली से ढककर रखना है हमें एक घंटे के लिए। एक घंटा हो गया है। अब हम थाली उठा लेते हैं। तो आटा आप देख सकते हैं परफेक्ट फूल गया है। अब हम दो भागों में तोड़ लेंगे। अब हम लोई को इस तरीके से बना के तैयार कर लेंगे। तो नीचे हमने रिफाइंड तेल लगा दिया है। अब हम बेलन की सहायता से भटूरे को बेल के तैयार कर लेते हैं। दोस्तों, अगर आप मार्केट से छोले भटूरे नहीं लाना चाहते हैं तो आप आसानी से घर पे बना के तैयार कर सकते हैं इस तरीके से। तो यहाँ पे हमने भटूरा बेल लिया है। रिफाइंड तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। अब हम भटूरे को डाल देंगे और एक छल्ली की सहायता से दबाते हुए हमें भटूरे को सेक लेना है। भटूरे को हमें उलटते पलटते हुए सेक लेना है। तो भटूरा सिक के तैयार हो गया है। अब हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। यहाँ पे हमने हरी मिर्च को बीच में से काट लिया है। अब हम हरी मिर्च को फ्राई कर लेते हैं। इसी तरीके से हम सारे भटूरे सेक के तैयार कर लेंगे। अगर भटूरे फूलते नहीं हैं तो हमें थोड़ा सा दबा देना है, तो इस तरीके से आसानी से फूल जाएंगे। तो यहाँ पे हमने एक प्लेट में छोले की सब्जी सर्व कर ली है, मूली की सैलेड, हरी मिर्च रख ली है, थोड़ा सा दही रख लिया है और दो भटूरे रख दिए हैं।
मैं उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज की रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो मेरे यूट्यूब चैनल K Home's Cooking को लाइक, शेयर, कमेंट and सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।